हेलो स्टुडेंट, वेर गुड मॉर्निंग आज ये आपने टोपिक नंबर 1.2 निवाद करसू जे आपने अस फटिक मैं अने इस फटिक मैं कन पदार्थ विसे माहीती आपसा जो तमने पेला फोटो ने अंदर देखाये छे बदया पार्टिकल ने गोठावनी जेम तेम थाये रिली छे उपर तमें जुगो छोई माँ इछे अस फटिक मैं पदार्थ त्यां चोकरीडा हाथ माँ जे तमारी पास से कोटन केंडी छे एड़े जहू तमें समझी सको नीचे तमने उदार्ण आपिऊ छे स्फटिक मैं पदार्थनू जे टेबल स्वोल्ट मतबके मिठ्थू छे खांड छे आब दा पदार्थो तमारी पास स्फटिक मैं पदार्थ तरीकिये ओडखवामा आवे छे चलो तो स्टार्ट करिये छे घन पदार्थोना घटक कणूनी गोठवणी केवी रिद्य था छे एना आधार है घन पदार्थने बे प्रकार माँ वह जी सकाए पेलू छे स्फटिक मैं गण पदार्थ अने विजु आवे छे अस्फटिक मैं गन पदार्थ आपने बन्नेनी वाद करवानी से सोथी पेला वाद करिये स्फटीक में गंपदार्थ नी तो स्फटीक में गंपदार्थ मा जे पर्माणू अणों के आयनों छे एमनी गोठवनी व्यवस्तित थायली होई बव लांबा अंतर सुधी एक ने एक जेवो सफटिक छेई पाछो रिपीट थसे आने आखी रचना बनाऊ से हम यागर तमें जोओ छोगे तमने एक जियोमेटरिकल आकार देखाये छे आज आकार वारे घडिये पुण्डा वर्तन पामे छे आने आखा स्फटिक नी रचना गरे छे अहियागर एने चोकस पोतानो एक आकार होई छे इतमारी पासे चोरस लंस चोरस एवा प्रकार मां होई सक्से आहियागर जोओ तमने चे देखाडियो छे इह हकिकत मां अस्ट फोला की रचना जेऊ छे आहियागर तिवर खुणा हासे अने सपार्टियो होई छे सपार्टिक में पदार्थना उदार्ण नी बात करिये तो क्वार्ट्स अने सोडियोम क्लोराइड आब अने सपार्टिक में पदार्थना उदार्ण छे बिजो जे प्रकार हाँ तो आपने पास है ऐ अस फटिक में पदार्थ जेने एमोर्फस सोलेट के वाई अंग्रेजी मां एमोर्फस जे सब्दा छे इ ग्रीक भासानी एमोर्फ उपर थी आपएँछे एमोर्फ नो मतलब था है सेपलेस मतलब जेन पोतानों के आकार नाथी स्क्रीन उपर दमने वे उदारन देखाड़िया छे एक क्वार्ट्स नूँ और बिजू ग्लास नूँ के काच नूँ छे आईया गड़ जे तमारी पासे गोठावनी छे थोड़ा कंतर सुथी व्यवस्तित असे पन बहु आगड व्यवस्तित होती नाथी मतलब आया नियमित्ता हो छे पन थोड़ा का जंतर माटे पची अनियमित्ता हासे अब इस फटिक में गन पदार्त नहीं बात करो तो तम एने जो गरम कर सो तो ये गरम करवाथी धिमे धिमे प्रवाही मा फिरवाई जाए छे एक चोक कस्ताप माने पण आज वस्तु तमने अस फटिक मा जोवा नहीं मड़े मानलोग तमारे पासे कोई अस फटिक में पदार्त आपेलो छे आ काड़ो पदार्त छे अस फटिक में पदार्त छे औन तमे इने गरम कर सो तो लामबा अंतरालेई प्रवाही मा फिरवाँ से मदल बाखी टेंपरेचर नी रेंज लेसे काज छे इतमार पासे अस फटिक नूँ सारू उदार्ण छे एने साच्चा घनपदार्त के वाता पड़ ना थी एने आपड़े आपड़े आभासी घनपदार्त के सु कारण सुछे कि जारे तमे इने गरम करो तो इधिमे धिमे पोचा बनता जाए, सोफ्ट बनता जाए, अने तमे एने जे रिते वाडवा हो ये रिते वाड़ी सको छो, तमे एने जे आकार आपड़े आपड़े आपी सको छो, आई या गड़े एनु चोकस गलन बिंदू नहीं होए, उत गलन बिंदू पन एनु चोकस ना थी होतू, एटला माटे अस पटिक में पदार्थ छे, एने आपड़े खोटा गन पदार्थो अथ्वा तो आभासी गन पदार्थ तरीके उडखे छे आना टुकडा तमें जारे करो छो सैलाई थी थाई जसे एनो उतकलन बिंदू ठेकाणू न थी उसमा तमारे चोकडा आपवी पड़ती हो छे, तो आबदा कारणों थी आपड़े अस माटिक पदार्थ छे, एने खन तरीके से कारदा न थी आना थी विरुद जो वाद करिये स्फटिक में पदार्थ नी तो स्फटिक में पदार्थ ने पोता नो चोकस उतकलन बिंदू होई छे तमेने गरम कर सो तो येक फिक्स ताप माने प्रभाहिमा फिराई जसे अस्फटिक में पदार्थ मा आवी वाद तज नती होती याकी टेंप्रेचर रेंज मा गरम थाई आने ओगर से चलो, हवे आपड़े जोवानू छे के इस्फटिक में पदार्थ तमारी पासे होई एने अंदर जे पर्मानों नी गोठों नी छे इ कैया प्रकार नी थासे हवे, आपड़े वाद सेनी करता था स्फटिक में पदार्थ नी स्फटिक में पदार्थ तमें जे बोलो छो, औने यह ना तमें टुकडा करो छो ना ना पीसेस मां आपड़े एक तोड़ी नाखिये पची सू थाये छे या आपड़े समझवानों छा बराबर तो सू कर सू आपड़े सौथी पेला सफटिक में पदार्थ छे एने लाई ले ले सू आज सफटिक में गन पदार्थ तमने सामें देखाये छा आने एक जे गुणधर्म छे ने एन आइसोट्रोपिक गुणधर्म केवे आ एन आइसोट्रोपिक गुणधर्मनों मतलब समझजो दरेक दिसा मा तमें जसो त्यां भौतिक गुणधर्मों अलग-अलग से जेमके तमारी पासे उतकलन बिंदू थाईग्यू गंता थेगे विज प्रवाहन वहान थेगे आ एक्स वाई जेट त्रणे दिसा मा अलग-अलग-अलग गुणधर्मों देखाड़ेश एटला माट आपड़े एन आइसोट्रोपिक गुणधर्म केशू जेरेम वाद करू अस्फटिक माई पदार्थ नी तो इनू आइसोट्रोपिक नेचर असे मतलब दरेक दिसा मा तमने भावतिक गुणधर्मों सर्खाज जोवा मडशे इपजी घंता होई विद्यूद प्रवान वहान होई के अवरो धकता होई बदा गुणधर्मों बदी दिसा मा सर्खा सफटिक में गन पदार्थ ने आपने जो चप्पा के छरी वड़े का पिये अने जे ना ना टुकडा छे ने जोईए तो इबदा टुकडा तमने सर्खा जेवा देखाए एकदम पॉलिस कट आने बदा देखाओ मां सर्खा होई पण जो हूँ असफटिक में पदार्थ लएलो अने एना टुकडा करी ना खुछू अने एना टुकडा ने अवलोक कन करी आपड़े तो आना तमने अलग-अलग टुकडा देखाँ से एक के मां ठेकाणू नहीं होई बदा एक बिजा करता सावज अलग प्रकार ना जोवा मड़ से तो आबनने वात अधितेमान पास असफटिक में एक कन पदार्थ नी जे बदा तफावद ना मुद्दा हो छे या अपने हमना थोड़ी को आर्मा चोपडी मा पन जो शू पन बदी वस्तु ख्यान होई जूए है तो आफरी असफटिक में कण सोबिजastically गुणता म छे सिमेक्त्री नो अंहिस अगर तमने प्लाइन अफ़ सिमेक्त्री जुवा मड़ से अहिस में मड़ सोपड़ी हो यह बह्या आतो शक्रागो आपके में उस्तंड्मान bicum मैं गन्पदार्थों नी अपड़े बन्य प्रकार्ण ना गन्पदार्थनी वाद करसू पेलू छे अस्फटिक मैं जेने के वास एमोर्फोस बिजू छे अपड़ी पास्था स्फटिक मैं जेने अंग्रेजीम मां क्रिस्ट्रलाइन सोलेट्स तरीकी ओडखवा मां आवेशा चलो जूओ यहाँ थी गन्पदार्थों ने तेमना कटक कणोनी गोठवण मां हाजर क्रम ना स्वबावने आधारे स्फटिक मैं अने अस्फटिक मैं तरीके वर्दिक क्रूद करासे तो यहाँ आधार सोचे ही समझ्जो खटक कणोनी गोठवणी नो क्रम केवरेते गोठवाईला चेन प्रमाण आपड़े बेविभाग मायने वर्गी क्रूद करसू नेक्स्ट जो स्फटिक मैं गनपदार सामाने रिते मोटी संख्यामा ना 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 स्फटिको कोनी बाद करिये छिए स्फटिक मैं गनपदार थनी सामाने रिते मोटी संख्यामा ना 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 स्फटिको जे माना दरेक लाक्षनिक पवमीधिक आकार धरावे छे तेनो बनेलो छे मतलब थोड़ा गणा चोरस लई लियो तामें चोरस ने ठोदा जो बाजु बाजु मा तो आना थी जे रचना बन सेना आपड़ सु कई देशु एक सपटिक कई दीदो मालोग तामें वर्तूर बदा गोट हो छो तो एक सपटिक बनीगयो तो केवानों मतलब यांगड दरेकने पोतानों भौमीधिक आकार हसे याँ सब्दे जो जो लाक्षणिक भौमीधिक आकार मतलब चोरस होए गोड होए त्रिकोण होए सस्ट कोण होए काइंक निकाया आकार फिक्स हसे स्पटिक मां घटक कणो जे मां तमने पर्माणू अनू अथवा तो आयन जोवा मड़से आ घटक कणो नी जे गोठावनी छे ही क्रम बध होई छे मतलब लामबा अंतराल सुधी इ रिपीट थया कर से अने त्री परिमाण मां पुन्रा वर्तन पामती होई छे तमने 3D मां पुन्रा वर्तन था तू तू जोवा मड़से जो आपने स्पटिक ना एक भाग ने भाग मां रहेली भात नो अभ्यास करिये तो स्पटिक ना अन्य भागोना कणो ना स्थान नी आगाही करी सकिये पजी भले ते अवलोकन ना स्थान थी गम्मेटला दूर होए मतलब एक मोट्टो सोलिड अधार्चे ने स्पटिक माई छे तमने एक भाग नी खबर पड़ी गई मतलब एक नानो टुकडा विसे माहीती मड़ी गई लोखण नो आखो पतरू छे ए माती तम्येक नानना पाग ने अवलोकन करो छे न खबर पड़ी गई लोखण नो छे अने एने आटली जाड़ाई छे तो तमने दूर्ना पाग ने विसे पण माहीती मड़ से बीजो पाग से ना थी बने लोखण थी लोखण थी कोपर थी बदी वस्तो नी माहीती मड़े छे उ किदू आउ क्या आसा चुबंसे स्फटिक हसे त्या आगर जूँ आम स्फटिक ने गम्मे सोरी आम स्फटिक ने तेने क्रम नो लांबो विस्तार होई छे जेनो अर्थेम थाए के कणों नी गोठाउनी नी एक नियमीद भात होई छे तो मैं पेला जेम किदू के स्फटिक ने अंदर लांबी गोठाउनी आसे मानलोग तमार पास या स्फटिक नी रचना चे पेली छे आवा मानलोग तम्हें आटला भागनी माहिती मड़ी गए तो आगड तो बदा सेम अच्छे न अहीं आजूओ अहीं आजूओ अहीं आजूओ बदा सब्सक्रोण चे ने गोठवायला छे तो एक नाना टुकडावी से माहिती मेडवीन तम्हें आखानी वाद समझावी सको छो चला अवे यां गड़ जूओ आपड़ी आजे नियमीद भाद अथी जे समग्र स्फटिक मा आवर्तिय रिते पुंडा वर्तित थाए शे एक ने यक पाथ चे वड़ि पाथ ही रिपीट था यागर्स था यागर्स जो उदारण सोडियम क्लोरेड अने क्लोरेड याने स्फटिक माए गणपदार्द छे आवे जो अस फटिक मेश सपटिक माए पधार्द निवाथ करिए तो काच रबबर अने प्लास्टिक, तो आउद्धारन तमने याद हुआ जोईए, काज छे, रबबर छे, प्लास्टिक छे बिदा अस्फटिक में छोए ने, सोडियम क्लोराइट छे, क्वार्ट्स छे, आब दा तमारी पासे स्फटिक में आउसे हावया आप मुद्धो जोजो, आप दार्थोंने जरे ठंडा पाड़ी घंस्वरूप मा फिरवम आवे त्यार थे हूँ, स्फटिक को बनावता नाथी, यहां स्फटिक बनावा सक्या नाथी, क्यवानों मतलब बेटलो जी, आप दार्थ ने अस्फटिक में गन्पदार्थ क गटक कणो नो टुंका विस्तार नोक्राम होई छे मतलब आवो लांबा गाडा सुधी नहीं रे एनना जे पुंड़ावर्तित भात छे बवज टुका गाडा सुधी नी होई छे नेक्स्ट आवी गोठ्वन मा नियमित अने आवर्तिय पुंड़ावर्तित भात मात्र टुका गाडा सुधी जोवा मड़े छे नियमित भात तो विखेरित होई छे जो वाद करिये छे आपड़े असफटिक मैनी अगर जो आतमें थोड़ा कज रचना सुधी मिलब आ जो सुधी तो छो मेंबर्ण तो उने सरकल देखा से पड़े अगर जो आठ नो नो थेग्यू तो काई ठेकाणों नाथी काई विवस्तित्ता नाथी चलो, क्वार्ट्स अने क्वार्ट्स काच बे पदार धाफे छे खाली क्वार्ट्स हो तो सफटिक मैं छे अने क्वार्ट्स काच हो तो असफटिक मैं छे आपड़े नी रचना आपड़ने आपी छे पेल बंने पदार थेक चे, क्वाड्स अने क्वाड्स काच, पने अगर स्फटिक में छे, आवस्फटिक में छे, सोरी जो यह वाद चो, बंने रचनाओं महाद अन्ज से सर्खीच चे, आम जो तो तमने बंने इमा काई फेरक नत देखा दो, बंने सर्खाजे भी लागे चे, छता, अवस्फटिक में क्वाड्स काच मा लांबा विस्तार नोक्रम होतो नथी, त्या टुका गड़ा नीज रचना तमने जोवा मडशे, अवस्फटिक में गणपदार्थनी रचना प्रवाही ने समान होई शे, आजे भाग छे ने अपड़ प्रवाही साथे स्विकार्शू, सुकरवाई हमना थोड़ी कर्मा जोशू, अत्यार समझ जो अस्फटिक में आपड़े प्रवाही जेवा मानिय अथो ठंडा करेला प्रवाही मानिया शे, खटक कर्णोनी गोठोनी ने तफावत ने आधारे बनने प्रकारना घंपदार्थू तेना गुर्णधर्मों मा जुदा पड़े शे, तो अलोकोना गुर्णधर्म मलगलग होई शेम बात करी, हवे जे गुर्णधर्म छे इज आ तापमाने ते एका एक पिगड़ा शे, गरम कर्सो तो ये एक चोकस तापमाने, मलोके 50 डिग्री ये पिगड़ी यू, तो ये एक लाक्षण एक तापमान थायू, अने प्रवाही बने शे बीजी बाजू, औस फटिक में घंपदार थोने तापमान ना गाड़ा नी जरूर पड़े छे, एने गरम कर्सो तो ये पिला नरम पड़ से, नरम पड़े आ पछी पी गड़ से, अने आके टेम्परेचर नी रेज जो है पच्चास्तिकर ने सोड़ी जरू तापमान थामें सतत गरम करता जाओ, तो फिला नरम पड़ेचर पछी प्रवाही जरू अने तापमान ना गाड़ा मा वहवा मंड़े छे, थोड़ू गरम कसो वधार तो ये वहवा मंड़ से, तेमने डाड़ी सकाय छे, मतलब जे आकार आप वो यापी सकासे, अस पटिक में घन पदार्थों ने बंदाणिया लाक्षन इकता हो, प्रवाही हो जेवी होचे, अजो डाड़ी सकाय, वाड़ी सकाय, वहन करावी सकाय, आपदी कोनी लाक्षन इकता है जे प्रवाही नी, एटले जा आपड़े थोड़ी कवार पे बंसेड ने, तमें जो ने चोकस ताप माने गरम करोंने इज ताप माने जाड़ी राखो, तो ये तमने स्फटिक माई स्वरूप देखाड़े छे, पूरातन संस्कूरती माद ही माड़ेली केटलिक काच नी वस्तु देखाव माँ दुधिया जेवी जणाई छे, मलाब दुधिया कलर छे तमने स्फटिक ने काईने जो अमर्षे, प्रवाही नी जेम अस्फटिक में गनपदार्थ वहवानू वलण दर्स आवे छे, जोके ते खोबज धिमे थी वहे छे, आथी गणी वख़त तेमने आभासी गन, अथवां अतिसिल प्रवाही पदार्थो कैव आवे समदैसिक होई छे, जो आँ सब्द तमने कदार तकलिफ देवड़ावे, अहुं सारे रिते समझाओ छू, लख्यो छे समदैसिक, समदैसिक नो मतलब थासे, आईसोट्रोपिक, आईसोट्रोपिक नो मतलब समझो, दरेके दरेक दिसा मां भौतिक गुणतर्मों सर्ख जो वो यहां तमने देखाडू, आतो जो केस फटिक में पदार्थाप्यों छे, पड़ आईसोट्रोपिक में पदार्थ होई, तो यहना गुणतर्मों बद्धा दिसा मां सर्खा आसे, अचा यहलों कोई लख्यो पड़ चे, वांचो यहां, अर्थाद, तेमना गुणतर् आई, वक्री भवनांक, विध्युत वाहकता, अवे ता भवतिक गुणतर्मों छे टूद याद राखो, वगेरे बद्धीज दिसा मां सर्खा होई छे, दरेक दिसा मां तमने गुणतर्मों सर्खा जोवा मड़े छे, आम तमानू कारणे छे के तेमना लांबा विस्तार न सर्खा जोवा मड़े, परेणा में बद्धित दिसाओं मां एकंदररे गोठ्वन सम्तुल्य बने छे, तो तमने दरेक दिसा मां जता सर्खा पर्मानों जोवा मड़े पर्मानों सर्खा तो गुणतर्म बन सर्खा, तेती कोईपन दिसा मां कोईपन बहुतिक गुणतर्म न के मी समझ्जू, मतलब सुछानो, एककज स्फटिक मां जुदी-जुदी दिसामां पवतिक गुण धर्मो अलग-अलग होई छे, केवा पवतिक गुण धर्मो तमारी पासे विध्यूतिया अवरोध वक्री भवनांक आवधाना मुल्यो अलग-अलग दिसामां अलग-अलग ह लाल टपका सुदर सावे छे, C-L- अनि जे वादरी टपका छे आपड़ने सोडियू देखाड़े छे, बराबर, बेवस्तु गलेर थेगे सोडियूम क्लोरेड नुस फटिक छे, उमारी लिए, तो अवे जो जे रेखा तमने A थी B बाजू दर सावे छे, A थी B बाजू न लाल एक प्लिव, एविरित है, तो जो पर्माणू बदलाई क्या, एटले, पर्माणूनी गुणधर्म छे, इपण बदलाई जासा, तो बनने बाजू तमने अलग-अलग गुणधर्मों जो आमड़ सा, आज वस्तु ने केवाई छे, विसम दैसिक, चलो जो या गड़व आ आकरूती, बे प्रकालना पर्माणूनी साधी दूई पर्माणूविया पातनी गोठवनी दर्सावे छे, आकार प्रती बढ़, ना अवरूद, जे वाके यांतरिक गुणतर्मों, आकरूती मा दर्साव्या मुझब दिशाओं मा तद्दन्चु दावी सकेच, आवड़ काई जमाच वानू ना थी, आ एक टेबल समझी विचारी ने याद कर ले वानू छे, सफटिक माई ने असफटिक माई ने बद्दी वात वाथ आवी जासे, पुछा से तो आ टेबल माथी जासे भी जुकाई नहीं पुछाए, जो किटला गुणतर्मों हो छे या लग लग आसफटिक माई पदार्थ ने काई जाकार होतो ना थी, नियमी ताकार हसे नहीं, गलन बिंदू, चोकास ने लाक्षणिक तापमाने पिगडे छे, जैरे असफटिक में पदार्थ, पिगड़ से नहीं, धिमे धिमे नरम पड़ से, अने तापमान मा गाडा माँ पड़ से, मलोग आमा तमने 50 डिगरी फिक्स मड़ी सके, पड़ आमा सू मड़ से, साहीट थी, एसी, नेव थी, पान्सो, आवीरी थेया की रेंज मड़ से, कोई एक फिक्स तापमान नहीं होए, इतलुच केवानू छे, नेक्स जो, चीराड गुन दरमो, क्लिवेज प्रोपार्टी, मलब तोडवानी वाद छे, कापवानी वाद छे, आवाँ चो एले समझाई जाएछ, जरे तिक्ष्ण धारवाडा साधन वडे, कापवामा आवे छे, त्यारते बे भाग मा विभाजित थाएछ, अने नवी उत्पन थाहेली सापाटी, साधी अने सूमाडी होईछ, मतलब स सोडियम ने उन्सु गरूचू वच्चे थी कापू जो, एक्जेटली, तो आवे टुकड़ा थासे, आवे टुकड़ा नी अंदर मने एकदम लिस्सी सपाटी जोओ अमाड़से, मालोग आवे टुकड़ा थाही गया छे, हवे बनने भाग जोसो ते तो उन्ने ओल्मोस्ट लिस्सा देखा से, कदा जाकरूती मां नहीं देखा थाओ पे ढाके के तो आवे लिस्सा, पर मानलोग के उन्को एक असपटिक में पदार लेलो, एक डेफू लेलो उचू, डेफू एला समझो छो ना, के मार्टी नो एक टग पड़े हो, एमां तरी डेफा, पत्थर एक ट पफवा मा आवेश, त्यारे बे अर्नियमित सपाटी वाड़ा पाग मा विपाजित थाएचा, एजो टुकडा थासे, एनो काहीं जित, फिक्सिंग नहीं होए, जेवा तेवा टुकडा था ही गयाश, नेक्स्ट आपड़े पासे चे गलन उसमा, समझो गलन उसमा नो मतलब तेवने निश्चित अने लाक्षनिक गलन उसमा होई छा, सुवस्या ने एक निश्चित अने लाक्षनिक गलन उसमा जोवा मड़े छा, एक चोकस तापमान आपसो, एक चोकस गर्मी आपसो तो भी पिगडी जासे, जैरे असमतिक पदार्थ मा एव न थी होतु, एने गरम करवा माठेकर नो है आज ये मानलो के 50 किलो जूल ने उर जा जो ये तो काले 100 किलो जूल जो ये तो ये दिवसे दिवसे बदलाए पदार्थ थी पदार्थ बदलासे आव दाता कलिफ छा चलो ए छेला त्रण गुणधर मों जो ये पाच च्वाने साथ विसमदैसिक हसे स्पटिक में पदार्थ छे इस वभावे विसमदैसिक छे पन अस्पटिक में पदार्थ समदैसिक छे आँ समझाओ जो ये next स्वभाव साचा घन छे जिस पटिक में पदार्थ चे इन आपड़े साचा घन के बधार्थ केअश जया रे अस पटिक में पदार्थ ने आभास गन this प्रवाही पदार्थ के cosm. गटक कणोनी गोठोणी निवाद करे छेलू लामबा विस्तर सुधी गटक कणोनी गोठोणी व्यवस्तित असे साचोक्रा मासे आया फक्त टुका गाडा सुधी गटक कणोनी गोठोणी जुवा मड़े छे आगड जत्ता गटक कणुनी गुठाउनी अव्यवस्तित्थाई जाशा चलो जूओ ओई याँ स्फटिक मैं और अस्फटिक मैं पदार्थो उप्रांत केट लाग एवा गण पदार्थो छे के जे देखी तीरी ते अस्फटिक मैं लागे परांतु तेवो आति सुक्समा स्फटिक मैं रचनाओ धराउता हो छे मतलब पेली नजर माजे उँँँदो तौम ने अवा स्फटिक मैं लाग से पणि हैकेकत मा क्य वाउ bilmiyorum छे स्फटिक मैं हो छे एम नामा नैना क्रम मा स्फटिक मैं गोठाउनी हो छे आवा पदार्थ होने आपड़े बहु स्फटिक माई गन पदार्थ केशू आ एक नवी व्याख्या शे नवी एड थाई छे तो आने बहु सारी रिते ध्यान राग जो नेक्स्ट खणिवार तातु ओ बहु स्फटिक माई स्थिती माँ जोवा मड़े छे तातुना नमु नामा व्यक्तिगत्स्फटिको अस्त्यस्त गुठायला होवा थी ते आखो स्फटिक विश्वमदैसिक होवा छता समदैसिक लागे जो अद्ध समझ्जो थातु छे हकिकत्मा वी समदैसिक पड़े ना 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 टुकड़ाओ बदा भेगा मड़े ने मोटो पाइप के मोटी वस्तु मना आवे तो दूर थी जोता के आपड़े कोई गुणतर माँ पिये तो तमने समदैसिक लाग से छेलो पॉइंट अस फटिक में कन पदार्थो उप्योगी पदार्थो छे जेमके कायाच रबर और प्लास्टिक आपड़ा जीवनमा खुबज उप्योगी छे अस पटिक में सिलिकोन एक एव उत्तम फोटो वॉल्टेक प्रदार्थ छे जे सोर उर्जाने विद्युद उर्जामा परावर्थित करवा माटे प्राप प्ये छे तव नेखाबर जेक सोलार सेल होए ये मां सिलिकोन नो प्योग थाए तो एनी वाद कहिए लीछा जोला लखान संबंधी प्रस्टों छे तमारो आजनू होमवर्क बन से एक थी करेने चार लखान संबंधी प्रस्टना खरना आग जो बिजुगाई करवानी जरूर न थी उपर थी मड़ी जैसे मोटा भगना आमुक पदार में तमारे थोड़ूक विचार उपर से न समझाए तो वोट्सप करने पुछो आज ना लेक्चर माटे आपड़े आटलूज राखे छे नेक्च लेक्चर थी पॉइंट आपड़े एक पॉइंट तरण चालू करशू आई याँ पन टेबल आवसे आने बहुवज इंपोर्टेंट्स है आई याँ सुदी राखे से बाके बदू नेक्च लाएंगा थेंक्यू वेरी मच